ज़्यादा संक्रमण होने पर उसको यदि एलोपैथी के साथ भी यदि आयुर्वेद को लेता है तो कोई आपत्ति नहीं है। इन चीज़ों का, गिलोय का, एलोवेरा का, अनार का और पपीते के पत्तों का रस का एलोपैथी के साथ में कोई रिएक्शन नहीं है, इसलिए कोई साथ में भी लेता है तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने जितने भी पेशेंट।
नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करें डेंगू के बारे में। दोस्तों, मैं छोटा सा एक अपना अनुभव आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मेरे पास कल एक डेंगू का पेशेंट आया था, उसकी कल Platelets लगभग तिहत्तर हज़ार के आसपास थी और आज जब उसने 24 घंटों के बाद टेस्ट कराया, जो मैंने उसको नुस्खा बताया था, जो मैंने उसको ट्रीटमेंट दिया, उसके बाद उसकी जो Platelets है एक लाख दस हज़ार के आसपास हो गई है मात्र चौबीस घंटे में। तो वही मैं आपसे आज शेयर करना चाहता हूँ। उसके अंदर दोस्तों मैंने उसको एक तो गिलोय, तुलसी, थोड़ी सी काली मिर्च और उसके अंदर कच्ची हल्दी, इसका मैंने उसको एक क्वाथ बना के पिलाया था। साथ में उसको मैंने दोस्तों एक जो गिलोय और पपीता का एक जूस है मेरे पास, मैंने इसको ये पिलाया था। हर दो घंटे बाद उसने इसका मतलब प्रयोग किया। इसके बावजूद दोस्तों उसने अन्य कोई भी ट्रीटमेंट नहीं लिया, इससे उसको बहुत ज़्यादा जल्दी और रिकवरी हुई है। इसको बनाना कैसे दोस्तों, आपको घर बैठे आप इसको बना सकते हैं। इसके लिए आपको एक फुट गिलोय लेनी है, चार पत्ते तुलसी के लेने हैं, थोड़ी कच्ची हल्दी और साथ में एक दो काली मिर्च। इन सबको आप चार कप पानी में उबालें और जब वह शेष वन फोर्थ रह जाए, मतलब एक चौथाई भाग उसका शेष रह जाए, तब उसको आप ठंडा करके छान के पी लीजिए। अगर ऐसा आप मात्र सुबह और शाम करेंगे, इससे भी आपके शरीर के अंदर रिकवरी होगी। आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि हम एलोपैथी के साथ साथ क्या इसका प्रयोग कर सकते हैं या नहीं। इसका प्रयोग आप कर सकते हो, इसके अंदर कोई ऐसी रिएक्शन नहीं होगी। गिलोय और पपीता के पत्तों का जो ये काढ़ा बनेगा, ये क्वाथ बनेगा, इससे किसी भी तरह का कोई आपको नुकसान नहीं होगा दोस्तों। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों, डेंगू में जो Platelets कम होती हैं उससे आप घबराएं नहीं, बस उसकी जगह आप सही प्रयोग करें, सही नुस्खा अपनाएं जो आयुर्वेद के अंदर है दोस्तों, वो हमारे जीवन की रक्षा करता है। आयुर्वेद के जो हमारे ऋषि मुनि ने जो पुरुषार्थ किया है, जो पुरुषार्थ अब हम कर रहे हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ हमारे मानव जीवन के साथ साथ पूरे राष्ट्र के साथ साथ पूरे विश्व की भलाई के लिए कार्य करना ही हमारा उद्देश्य है। छोटा सा अनुभव आपके साथ शेयर किया। नेक्स्ट वीडियो में अपने किसी और विषय पे आपके साथ बात करूंगा। तब तक जय हिंद, जय भारत।